Hello everyone, स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगा वो simplest hacks जिससे आप अपनी skin से excess oil को remove कर सकते हो यह सुरू करते हैं अब इन hacks में से जो hack मुझे सबसे जादा useful लगता है वो मैं आपके साथ आकरी में शेयर करूँगा तो make sure आप वीडियो को last तक देखो अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो जल्दी से चैनल को subscribe कर लो ताकि आप और मैं connected रह सकें और एक साथ ग्रो कर सकें मैं बच्पन से sports में ज़्यादा active रहा हूं और इतनी गर्मी और pollution के बीच रहने के बावजूद मुझे आज तक acne related problems को कभी face नहीं करना पड़ा है अब ये चीज मैंने कुछ simple hack से अचीव करी है जो मैं आज आप लोगों के साथ share करना चाता हूँ तो आज का हमारा पहला hack है use oil free sunscreen अब अकसर oily skin पे sunscreen लगाने से dryness आती है शायद इस वज़े से कुछ लोग sunscreen को avoid करते हैं ऐसा मत करो क्योंकि आप जो sunscreen लगा रहे हो वो शायद आपकी skin type के लिए साही नहीं है ऐसी sunscreen का use करो जो specifically dry skin type के लिए बनी होती है मैंने अपनी personal choices की कुछ sunscreen के links नीचे description में छोड़ दिये हैं आप उन्हें definitely जाके try करो और फिर अपने experiences को comment section में जरूर share करो ताकि हमारी YouTube family आपके experiences सीख सके हमारा अगला hack है use moisturizers अब ये misconception बहुत लोगों को होता है कि अगर आप moisturizer use करते हो तो वो आपकी skin को और ज़्यादा oily बनाता है पर fact ये है कि moisturizer आपके oil levels और hydration levels को maintain रखती है अगर आप moisturizer सिर्फ सर्दियों में लगा रहे हो क्योंकि तब आपकी skin dry हो जाती है तो आप अपनी skin के साथ justice नहीं कर रहे हो आपको moisturizer throughout the year लगाना है पर फिर मैं आपके साथ एक बात कहना चाहूंगा कि आपको उसकी quantity के उपर check रखना है एक certain limit के अंदर लगाना है last thing किसी भी weather में आपको अपने moisturizer के layer के उपर sunscreen जलूर लगाना है क्योंकि sun का आपकी skin से direct contact आपकी skincare routine के लिए बिलकुल अच्छा नहीं है मैंने अपने choices के कुछ moisturizer की link नीचे description में छोड़ दिये तो make sure you check them out हमारा अगला hack है don't over wash your face जब भी हम face wash करते हैं तब हमें लगता है कि हमारी skin में जित्ता भी excess oil है वो remove हो गया है हमें ऐसा feel होता है कि हमारे face में जित्ता भी dirt है excess oil है वो face wash करने की वज़े से remove हो चुका है मतलब ऐसा होता है अरे कहना क्या चाते हो डिकर तब आती है जब आप इसकी frequency बढ़ा देते हो आपको अपना face wash को limit करना होगा अगर आप face wash बहुत जादा कर रहे हो तो आपके skin cells मजबूर हो जाएंगे कि वो और जादा oil produce करें जिससे आपकी skin dry ना रहे इस excess oil की वज़े से आपके face बे blackheads भी हो सकते हैं इसलिए I suggest कि आप अपने face wash की frequency को limit में रखो मेरा अगला और सबसे important hack है check your diet अब ये चीज मेरी opinion में बाकि सारी hacks के comparison में जादा important है ऐसा क्यों कि मैंने अभी तक आपके साथ जित्ते भी hacks share की है वो सारी external factors दे पर diet आपके अंदर से change लाएगी ये मतलब healthy changes junk foods में बहुत excess amount में oils और sugars होते हैं जो आपके face पे acne के form में शोर होते हैं try करो कि आप अपनी diet में fruits और vegetables को जादा add करो क्योंकि वो fiber rich food होते हैं और fiber rich food आपकी body से toxic materials को remove करने में help करते हैं मैं खोदेने consume करता हूं but I make sure कि मैं इने एक certain limit के अंदर consume करूं तो ये थी मेरी आज की वीडियो अगर इस वीडियो ने आपको थोड़ी सी भी help करी हो तो make sure आप इस वीडियो को like कर दो और comment कर दो ताकि YouTube algorithm में से और recommend करें और मुझे थोड़ी सी motivation मिले चैनल को subscribe नहीं किया तो वो कर लो and I'll see you in the next video